पृष्ठ संख्या 130। पद एक,
हम तो एक एक करि जाना, दोई कहें तिन्हि को दोजक, जिन नाहिन पहचाना। एकै पवन एक ही पानी, एकै ज्योति समाना। एकै खाक गढ़े सब भाणे, एकै कोहरा साना। जैसे बाढ़ी काष्ठी काटे, अग्नि न काटे कोई। सब घटी अंतरि तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई। माया देखि के जगत लुभाना, काहे रे नर गरमाना। निर्भय भया कछु नहीं व्यापे, कहे कबीर दीवाना।
पद दो,
संतो देखत जग बौराना, साच कहो तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। नेमी देखा धर्मी देखा, प्रात करे असनाना। आतम मारी पखानहि पूजै, उनमें कछु नहीं ज्ञाना। बहुतक देखा पीर औलिया, पढ़े कितेब कुराना। कै मुरीद तदबीर बतावे, उनमें उहै जो ज्ञाना। आसन मारे डिम्ब धरि बैठे, मन में बहुत गुमाना। पीपर पाथर पूजन लागे, तीरथ गर्व भुलाना। टोपी पहिरे माला पहिरे, छाप तिलक अनुमाना।
पृष्ठ संख्या 132।
साखी शब्द ही गावत भूले, आतम खबरी न जाना। हिंदू कहे मोहि राम पियारा, तुर्क कहे रही माना। आपस में दो लरी लरी मुए, मर्म न काहू जाना। घर घर मंतर देत फिरत हैं, महिमा के अभिमाना। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े, अंत काल पछिताना। कहे कबीर सुनो हो संतो, ई सब भर्म भुलाना। केतिक कहो कहा नहीं माने, सहज सहज समाना।
अभ्यास।
पद के साथ।
एक, कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए हैं?
दो, मानव शरीर का निर्माण किन पंच तत्वों से हुआ है?
तीन,
जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अग्नि न काटे कोई। सब घटी अंतरी तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई।
इसके आधार पर बताइए कि कबीर की दृष्टि में ईश्वर का क्या स्वरूप है।
चार, कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है?
पांच, कबीर ने ऐसा क्यों कहा है कि संसार बौरा गया है?
छह, कबीर ने नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की किन कमियों की ओर संकेत किया है?
सात, अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है?
आठ, बाह्याडंबरों की अपेक्षा स्वयं यानी आत्म को पहचानने की बात किन पंक्तियों में कही गई है, उन्हें अपने शब्दों में लिखें।
पद के आसपास। एक, अन्य संत कवियों, नानक, दादू और रैदास आदि के ईश्वर संबंधी विचारों का संग्रह करें और उन पर एक परिचर्चा करें। पृष्ठ संख्या 133 दो। कबीर के पदों को शास्त्रीय संगीत और लोक संगीत दोनों में लयबद्ध भी किया गया है, जैसे कुमार गंधर्व, भारती बंधु और प्रहलाद सिंह टिपाणिया आदि द्वारा गाए गए पद। इनके सीडीज अपने पुस्तकालय के लिए मंगवाएँ और पाठ्यपुस्तक के पदों को भी लयबद्ध करने का प्रयास करें।
शब्द छवि। दो जग या फारसी का दोजख।
यानी नरक,
समाना,
यानी व्याप्त,
खाक,
यानी मिट्टी, यानी कुम्हार या कुंभकार, यानी एक साथ मिलकर,
कोहरा, साना, बाढ़ी,
यानी बढ़ई, यानी भीतर,
अंतरे, स्वरूपै,
यानी स्वरूप,
गरबाना,
यानी गर्व करना,
निर्भय,
यानी निर्भय या भय रहित,
बौराना,
यानी बुद्धि भ्रष्ट हो जाना या पगला जाना,
धावै,
यानी दौड़ते हैं,
पतियाना,
यानी विश्वास करना, यानी नियमों का पालन करने वाला, यानी धर्म का पाखंड करने वाला,
नेमी, धर्मी, असनाना,
यानी स्नान करना या नहाना, यानी स्वयं, यानी पत्थर को या पत्थरों की मूर्तियों को,
आतम, पखा नहीं, बहुतक,
यानी बहुत से,
पीर औलिया,
यानी धर्मगुरु और संत, ज्ञानी, यानी कुरान शरीफ जो इस्लाम धर्म की धार्मिक पुस्तक है।
कुराना,
पृष्ठ संख्या 134
मुरीद,
यानी शिष्य या अनुगामी, अर्थात उपाय,
तदबीर, आसन मारे,
अर्थात समाधि या ध्यान मुद्रा में बैठना, यानी दंभ करके या आडंबर करके,
डिंब धरे, गुमाना,
यानी अहंकार,
पीपर,
यानी पीपल का वृक्ष, यानी पत्थर,
पाथर, छाप तिलक अनुमाना,
यानी मस्तक पर विभिन्न प्रकार के तिलक लगाना, यानी साक्षी, गवाह, स्वयं अपनी आँखों से देखे तथ्य का वर्णन।
साखी,
कबीर ने अपनी उक्तियों का शीर्षक साखी दिया है।
शब्द है।
अर्थात वह मंत्र जो गुरु शिष्य को दीक्षा के अवसर पर देता है, सबद पद के अर्थ में भी प्रयुक्त होता है।
आतम खबरे।
यानी आत्मज्ञान, आत्म तत्व का ज्ञान,
रहीमाना।
यानी रहम करने वाला या दयालु,
महिमा।
अर्थात गुरु का महात्म्य,
सिख्य।
यानी शिष्य।